नाजकार में नियाज खान और आप देख रहे हैं NMF News मोदी के कपड़ों की धूम पुरी दुनिया में जब भी PM मोदी किसी कारिकरम, सेमिनार या किसी भी आयोजन में जाते हैं तो उसे हिसाब से कपड़े पहन कर ही जाते हैं भारत के राजनिती की विसलेशक कहते हैं कि PM मोदी अपनी स्टाइल और अपने पहनावे को लेकर काफी कॉंशस रहते हैं और इन सब का पूरा उनकी टीम और खुद PM मोदी भी खयाल रखते हैं उसी कड़ी में भारत के राश्टपती रामनाथ कोविंद, 15 मई से जमायका और सेंट विनसेंट और ग्रिनेडाइन्स के एक हफते के दौरे पर हैं यह किसी भारतिय राश्ट अध्यक्ष की इन दो कैरिबियाई देशों की पहली यात्रा है विदेश मंतुराले में पुर्वसचीव सौरव कुमार ने समबाद दताओं से कहा कि राश्टपती रामनाथ कोविंद की यात्रा कैरेबियाई शित्र के देशों के साथ भारत के उच अस्तरिये जुडाओं को दर्शाती है और छोटे विकास दशील दिवपक्षिये देशों के साथ काम करने की प्रतिबधता पर जोर देती है इसी दोरे में राश्पती कोविंद का स्वागत सेंट विंसेंट और गिनने डाइन्स के परधानमंत्री रॉल्फ गोंजालवस ने किया और दोनों देशों के बीच दोस्ती का एक बहुत खास उधारन पेश किया रॉल्फ गुंजालवस ने कहा कि भारत के परदानमंत्री नरेंदर मोदी के साथ उनकी बहुत अच्छी दोस्ती है रॉल्फ गुंजालवस ने कहा कि एक खास आउसर के लिए प्येम मोदी के दरजी ने उनके लिए सूट सिला था मेरा Blazer PM Modi के दरजी द्वारा बनाया गया था उन्होंने यह भी सूट बनाया है जो मैंने आज अपने दोस्त राश्पती कोविन के स्वागत के लिए पहन रखा है PM Modi और मेरी बहुत अच्छी दोस्ती है हम दोनों विनोधी और मानावता, शांती वस्तुरक्षा के चिंता करते हैं आपको यहां बताते चले कि गुणजालवस का Blazer PM Modi के जैकेट जैसा था रॉल्फ गुणजालवस ने आगे कहा कि PM Modi ने दिल्ली में मुझसे मिलने के लिए गुजरात के दरजी को बुलाया और उन्होंने मुझे इसी सूट के लिए मेरी नाप ली जिसे मैंने अपने दोस्त राश्पती रामनात कोविन के स्वागत के लिए पहना है प्रधानमंत्री गुणजालवस ने कहा कि मैं भारत के लोगों को बताना चाहता हूँ कि भारत देश मेरे दिल में है सभी सेंट विसेंट और गरिनेडाइन्स लोगों के दिलों में है राश्ट पती के साथ बैठक में PM गुणजालवस ने यह भी गोशना की कि वे वेपार और निवेश को प्रुथसाहित करने के लिए 2023 तक भारत में एक राजने के मिशन अस्थापित करने का एरादा रखते हैं ताकि हम वेपार और निवेश को प्रुथसाहित कर सकें तो आप समझ सकते हैं कि कैसे PM मोदी ने St. Vincent and Gernadines के प्रधानमंत्री रॉल्फ गुनजालवस का सूट सिलवाया और आज जब राश्टपती वहां पहुँचें तो St. Vincent and Gernadines के प्रधानमंत्री रॉल्फ गुनजालवस ने इस बात का खुलासा किया है are differences in location. You are far away from us, we are here, sizes, there's unequal power. But yet, we share a lot. We have ties of blood. We share the values of democracy and liberty. we share the same ideas of non-alignment from hegemonic power blocks we are for peace security and prosperity for all nations and peoples we have excellent bilateral relationships in a range of practical matters and we work through the multilateral system very well at the United Nations and elsewhere and in recent times and particularly since my visit to India in 2019 September 2019 we have seen an amazing uptick in our relations both at home and abroad with India and people are saying culturalism is more relevant in today's interconnected and interdependent world than it was at any time in our shared history multilateralism ought to be used as an instrument to promote strong, sustainable, balanced and inclusive growth in all nation states however, for multilateralism to remain relevant and effective institutions need to be reformed structures and institutions that emerged after the two world wars focused on one major issue that of preventing another world war to tackle the complex issues of today the new world order that we seek to build is to be an inclusive world order where every country can express its legitimate interests this can only happen by way of an expanded and better designed representation system in key global institutions Madam Speaker it is important therefore to ponder upon and examine whether the current world order with the United Nations and its institutions is adequately serving the global community in addressing these complex issues in the community ациacin.org you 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 you